हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विरद आप लोगों का selection mentor में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज का जो विषय है वो आप देख सकते हैं, ये निबंध लेखन का है। और ये निबंध लेखन किन के किन के लिए अगर देखा जाए इंपॉर्टेंट है, तो मुख्य रूप से ये जो निबंध लेखन है ये BEO Mains की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसी तरीके से दूसरे एग्ज़ाम्स के जो मेंस की तैयारी हो रही है उनके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो एक ही है। तो आत्मनिर्भर भारत आज का ये टाइटल है और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टाइटल है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट विषय है, क्योंकि ये टॉपिक जो है आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर भारत, ये काफ़ी ज़्यादा इस समय चर्चा में है। तो चर्चा में क्यों है? चर्चा में क्यों है? क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने इसको कह सकते हैं कि आह्वान किया देश की जनता के लिए कि वो भारत को आत्मनिर्भर बनाने में सहयोग करें। तो ये किस तरीके से इस घटना की शुरुआत होती है, मैं उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको देता हूँ। तो एक संस्था है जिसको हम बोल सकते हैं confederation of confederation of Indian industry, यानी CII जिसको आप बोलते हैं, या हिंदी में आप इसको भारतीय भारतीय उद्योग परिसंघ कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? भारतीय उद्योग परिसंघ कहते हैं। तो जो ये भारतीय उद्योग परिसंघ है, इसकी इसका वार्षिक सत्र था, इसका वार्षिक सत्र था आपका ये वार्षिक सत्र 2020 करके। ये एक फंक्शन था जिसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जो है प्रधानमंत्री जी ने इसकी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग थ्रू जो है कह सकते हैं कि संबोधन किया है। और इसी संबोधन में ही उन्होंने भारत को आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर भारत के भारत के निर्माण की बात कही है। तो आत्मनिर्भर भारत के निर्माण की बात जो है उन्होंने किस आ, कह सकते हैं कॉन्फ्रेंस में या कह सकते हैं किस मीटिंग में करी है, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और क्योंकि आपको मालूम है कि भी हाल ही में पूरा दुनिया जो है वो कोविड नाइन्टीन से परेशान है वर्तमान समय में भी, और कोविड नाइन्टीन की जो ये संकट की जो स्थिति है जो पूरी दुनिया के सामने आई है, कहीं ना कहीं इसमें भारत भले ही जो है, क्योंकि हमारे यहाँ जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, उस चीज़ को भी हमें थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, परंतु जिस तरीके से हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया है कि आ, कैसे इससे बचा जाए, जो योजनाएं बनाई हैं, और न सिर्फ ये योजनाएं अपने देश के लिए बल्कि भारत के बाहर के लोगों के लिए भी लाभान्वित रही हैं, कई प्रकार की ऐसी योजनाएं रही इंडियन गवर्नमेंट की। तो उस स्थिति को देखते हुए भारत की काफ़ी कह सकते हैं अच्छी साख भी बनी हुई है कोविड नाइन्टीन से निपटने को लेकर के।
तो ये जो पूरी दुनिया की जो अब दृष्टि है वो कहीं ना कहीं भारत की तरफ रही है। बेसिकली इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने फिर इस चीज़ को पॉइंट आउट किया है और भारतीय जो कॉरपोरेट सेक्टर के जो लोग हैं, भारत के जो कॉरपोरेट सेक्टर के जो लोग हैं, उन कॉरपोरेट सेक्टर के लोगों को उन्होंने मोटिवेट करते हुए ये कहा है कि ये हमारे लिए अनुकूल स्थिति है और इस अनुकूल स्थिति का हमें क्या करना चाहिए, लाभ उठाना चाहिए। ठीक है, तो विपत्ति का समय ज़रूर है लेकिन हमें उस विपत्ति में मौके भी तलाशने को मिल रहे हैं, तो उन मौक़ों को हमें नहीं छोड़ना है और इसी का एक रूप है आत्मनिर्भर भारत। तो वैसे भी कोरोना ने कहीं ना कहीं हम लोगों को आत्मनिर्भरता जो है काफ़ी अच्छे से सिखाई है। तो जो उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया और उसमें एक शब्द यूज़ किया, लोकल, वोकल फॉर लोकल, एक टर्म उन्होंने बोला वोकल फॉर लोकल। तो जब आप वोकल फॉर लोकल की बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि जो भी स्थानीय उद्यम हैं, स्थानीय उद्यम जितने भी हैं, उन स्थानीय उद्यमों को बढ़ावा देने की बात कही गई है और प्रधानमंत्री जी की ऐसी अपील भी भारत की जनता के साथ है। वैसे भी अगर हम देखें तो भारत जो है वो वसुधैव कुटुंबकम, कुटुंबकम की जो पृष्ठभूमि है वो भारत की रही है। स्वाभाविक सी बात है कि हम पूरी दुनिया को अपनी धरती को अपनी जो है परिवार मानते हैं, तो स्वाभाविक सी बात है कि अगर उस परिवार में भारत एक सदस्य है और उस भारत की अगर प्रगति हो रही है तो स्वाभाविक सी बात है कि परिवार की भी प्रगति हो रही है। तो अब यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट है जो लोगों के मन में जाता है कि जैसे अगर हम भारत का आत्मनिर्भर प्लानिंग जो है, आत्मनिर्भर प्लानिंग जो है, निर्भर भारत, इसके दौरान आपने देखा होगा तमाम सारे जो है इसी दौरान भारत के चीन के साथ जो है रिश्ते भी ख़राब हुए और जब भारत के चीन के साथ रिश्ते ख़राब हुए तो भारत ने आ, क्या किया कि तमाम सारे चाइनीज़ ऐप वगैरह जो हैं उनको बैन कर दिया और इस तरीके से इंडियन ऐप्स को कहीं ना कहीं बढ़ावा मिला। स्वाभाविक सी बात है, जैसे आप लोगों ने देखा भी होगा एक चाइनीज़ ऐप था, आ, उसका नाम था टिकटॉक, है ना। टिकटॉक करके एक चाइनीज़ ऐप था, ये बड़ी फेमस ऐप हुआ करता था और इसी का अब एक इंडियन वर्जन आ गया, आपको मालूम है वो, फिर उसका नाम लगभग उसी तरीके से आपको देखने को मिलता है, टकाटक करके एक है। तो ये कहीं ना कहीं इसको मोटिवेशन तब मिल रहा है जब आप इसको क्या कर रहे हो, यहाँ से हटा रहे हो। अब इस सब चीज़ों को देखने से ऐसा लगता है कि चाइनीज़ चीज़ है या कोई दूसरी विदेशी चीज़ें हैं वो इंडिया में एंट्री जो है वो ना करें, इंडिया में इंडियन चीज़ें जो हैं वो बढ़ें। तो ऐसे में कई लोगों का ये भी कहना हो जाता है कि फिर ऐसे तो हमारा जो भारत है वो कहीं ना कहीं वैश्वीकरण को क्या कर रहा है, ग्लोबलाइजेशन को क्या कर रहा है, उसका बहिष्कार कर रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर हम सेल्फ डिपेंडेंट हो रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम ग्लोबलाइजेशन को अनएक्सेप्ट कर रहे हैं, बल्कि हम इंडिया को और ज़्यादा अवसर प्रदान कर रहे हैं और विश्व को और ज़्यादा अवसर प्रदान कर रहे हैं कि उस ग्लोबलाइजेशन में इंडिया की भूमिका और ज़्यादा बढ़े। ठीक है, तो इस चीज़ को इस तरीके से भी देखा जा सकता है जैसे मैंने अभी अभी आपको बताया है। इससे जो है भारत की जो आर्थिक स्थिति है, आर्थिक विकास जो है वो भारत का बढ़ने की संभावना है और कहीं ना कहीं इस तरीके की अगर चीज़ होती है तो इसमें विश्व की आर्थिक जो स्थिति है वो भी थोड़ी सी मजबूत होगी, क्योंकि मैंने भी बताया कि भारत जो है वो पूरे विश्व का एक पार्ट है अगर वसुधैव कुटुंबकम की दृष्टि से देखते हैं। तो इसको दो फेजेज़ में लागू करने की बात जो है प्रधानमंत्री जी ने करी है, first phase and second phase. अगर प्रथम चरण की बात करते हैं तो प्रथम चरण में कुछ सेक्टर्स उन्होंने डिफाइन किए हैं, जैसे कि आपका चिकित्सा फील्ड है, चिकित्सा का सेक्टर है, ठीक है, कपड़ों का सेक्टर है, वस्त्र वगैरह, वस्त्र उद्योग हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के जो उद्योग हैं, या प्लास्टिक के खिलौने वगैरह हैं, प्लास्टिक के खिलौने, ठीक है, ये सब हैं। तो इन क्षेत्रों को पहले मतलब प्रथम चरण में मोटिवेट करने की बात कही गई है, क्योंकि इस इन सब चीज़ों में हम विदेशों पे बहुत ज़्यादा आपको मालूम है कि डिपेंड होते हैं। हमारे यहाँ बहुत सारे मेडिकल्स जो हैं वो फॉरेन के हैं और बेसिकली चाइना के हैं। इसी तरीके से वस्त्र इंडस्ट्री में हो सकता है कि हम काफ़ी हद तक फिफ्टी फिफ्टी हों कि हम भारत में बहुत सारी चीज़ें निर्यात भी करते हैं और आयात भी करते हैं, पर इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल्स के मामले में और प्लास्टिक के खिलौने के मामले में हम बहुत ज़्यादा विदेशी कंट्रीज़ पर डिपेंड हैं, और जबकि हम लोकल मार्केट में इसकी डिमांड कर सकते हैं और मोटिवेट भी कर सकते हैं, क्योंकि इतनी चीज़ें तो हम अपने देश में बना सकते हैं। इसके अलावा अगर जो सेकंड फेज़ है, सेकंड फेज़ में अगर देखा जाए तो थोड़ी बड़ी चीज़ें हैं, जैसे रत्न हैं, आभूषण हैं, ठीक है, आभूषण हैं, फर्मा हैं, फार्मा कंपनीज जो हैं वो हैं, स्टील उद्योग वगैरह है, ठीक है, इन इस जैसे जो फील्ड हैं, इस जैसे जो क्षेत्र हैं, उनको बड़े जो उद्योगों के जो क्षेत्र हैं उनको सेकंड फेज़ में मोटिवेट करने की बात यहाँ पर कही गई है। इनफैक्ट इनको मोटिवेट करने के लिए एक योजना में ये भी इम्प्लीमेंटेशन है कि जो इस फील्ड की जो चीज़ें हैं, जो जैसे मतलब टोटल टेन फील्ड्स जो हैं, दस सेक्टर्स हैं, दस क्षेत्र ऐसे हैं जिनको चिन्हित किया गया है, और इन दस चिन्हित क्षेत्रों में आयात की कटौती की गई है। ठीक है, तो आयात में क्या करी गई है, आयात में इनमें जो है कटौती की जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा मिनिमाइज करना है इसको। तो जो वो दस क्षेत्र हैं जिस अब ये वो क्षेत्र हैं जिनमें हम घरेलू सेक्टर जो हैं, घरेलू सेक्टर जो हैं उनको हम बढ़ावा दे सकते हैं। अब ये दस सेक्टर्स कौन-कौन से हैं, दस क्षेत्र कौन से हैं, जैसे आप फर्नीचर का इंडस्ट्री का क्षेत्र देखिए, फर्नीचर। अच्छा, इन सब मामलों में वैसे हम अगर विदेशों के अनुसार भी देखें तो ज़्यादातर हम चीन पे बहुत ज़्यादा डिपेंड हो जाते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स है, खेल कपड़े कपड़े उद्योग हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि प्लास्टिक के खिलौने वगैरह हैं, या मैं जो फर्नीचर लिख रहा हूँ, चाइनीज़ फर्नीचर इंडियन मार्केट में बिल्कुल छाए हुए हैं। तो इसको हम अपने यहाँ भी डेवलप कर सकते हैं, इसको मोटिवेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर वही है कि इनका आयात जो है हमें थोड़ा सा क्या करना है, कम करना है, ठीक है। फुटवेयर इंडस्ट्री है, फुटवेयर इंडस्ट्री है, एयर कंडीशन इंडस्ट्री है, आपका जो भी पूंजीगत सामान है, पूंजीगत सामान उद्योग जो होता है वो सब हैं, या फिर मशीनरीज वगैरह जो हैं, मशीनरी, ये जो सेक्टर है, मोबाइल सेक्टर है, इस पर भी हम बहुत ज़्यादा चाइना पे डिपेंड हैं, मोबाइल सेक्टर है। इलेक्ट्रॉनिक्स का सेक्टर है, इलेक्ट्रॉनिक्स, बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम है जो हम लोग चाइना या जापान या इस तरीके की कंट्रीज से मंगाते हैं। इसके अलावा आपके जो है रत्न और आभूषण हैं, रत्न और आभूषणों वाला जो सेक्टर है, आभूषण वाला सेक्टर है। फर्मा है, ठीक है, फर्मा सेक्टर है, इसमें भी हम चाइना पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल यानी कि कपड़ा उद्योग वाली जो इंडस्ट्री है। तो इन सब का आयात थोड़ा सा विदेशों से क्या किया जाए, कम किया जाए। ये वो सेक्टर हैं जिसमें हम आत्मनिर्भर बन सकते हैं, क्योंकि ये हम पीढ़ी दर पीढ़ी से करते चले आ रहे हैं। भारत इसमें काफ़ी अव्वल रहा है हमेशा से, तो फिर इसका आयात थोड़ा कम किया जाना चाहिए। और इन सबको मोटिवेट करने के लिए जो आयात बिल है, अगर हम देखें तो वाणिज्य मंत्रालय ने क्या किया है कि जो कमोडिटी, भारत का जो कमोडिटी यानी आयात का जो बिल है वो करीब करीब अगर देखें तो आ, मैं आपको इसका थोड़ा सा आंकड़ा भी बताऊं यहाँ पर कि अप्रैल 2019, अप्रैल 2019 से लेकर के मार्च 2020 तक का अगर हम डेटा निकालें तो हमें पता चलता है कि इस दौरान भारत का जो आयात बिल है, ठीक है, आयात बिल जो है, इंपोर्ट जो बिल है, इंपोर्ट कमोडिटी बिल जो है वो करीब करीब 467.2 बिलियन डॉलर रहा है, ठीक है। तो 467.2 बिलियन डॉलर रहा है, सोच के देखिए। अब इसमें भी हम लोगों ने, इसमें भी क्या क्या चीज़ें जो हैं आयात करी हैं, अगर देखें तो चमड़ा है, चमड़ा के अलावा अगर आप देखें तो तमाम सारे जो प्रीसियस स्टोन्स होते हैं, कीमती पत्थर आप जिनको कह सकते हैं, कीमती पत्थर, प्रीसियस स्टोन्स वगैरह, उनका आयात किया हुआ है। इलेक्ट्रिकल हैं, इलेक्ट्रिकल और तमाम सारे गैर इलेक्ट्रॉनिक्स भी मटेरियल हैं, गैर इलेक्ट्रॉनिक्स मटेरियल, ठीक है, ये सब हैं। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो तमाम सारे मशीनरी टूल्स हैं, मशीनरी टूल्स, ठीक है, इन सब का आयात जो है हमने इसमें किया हुआ है, जिसमें से अगर देखें तो चमड़ा का करीब 1.01 बिलियन डॉलर का आयात हम लोगों ने किया है। और इसमें सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो इलेक्ट्रॉनिक्स और गैर इलेक्ट्रॉनिक्स मटेरियल का हम लोगों ने आयात किया है, लगभग 37.7 बिलियन डॉलर का हम लोगों ने आयात किया। तो इन सब चीज़ों को रोक सकते हैं हम। कीमती पत्थरों का आयात करने का कोई मतलब नहीं, इनको भारत में कह सकता है, जबकि बहुत बड़ी मात्रा में इसका आयात किया गया, 22.4 बिलियन डॉलर का आयात हुआ है। मशीनरी सेक्टर को अगर हम देखें तो 4.2 बिलियन डॉलर का यहाँ पर हम लोगों ने आयात किया। तो इन सब आयात को हम लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा कम कर सकते हैं, ये बात यहाँ पर कही गई है। अब जो हमारा आत्मनिर्भर भारत प्लान है उसमें कुछ विशेष प्रकार की घोषणाएं भी करी गई हैं। जैसे आप लोगों को मैं एक डेट याद करा दूं, बिल्कुल याद आप लोगों को ऑलरेडी होगी, ट्वेल्व मई ट्वेंटी ट्वेंटी की बात है। 20 मई सन 2020 को भारत सरकार के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने आत्मनिर्भर भारत का आह्वान किया। आत्मनिर्भर भारत इसका जो है उन्होंने आह्वान किया है 20 मई सन 2020 को। और इस फील्ड में इंडियन गवर्नमेंट ने 20 लाख करोड़, ठीक है, 20 लाख करोड़ का आर्थिक पैकेज देने की बात करी है, आर्थिक पैकेज, ठीक है। तो 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज की उन्होंने बात करी है। ये डेट भी आपको थोड़ी बहुत लिखने में अगर आप याद रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और पांच स्तंभ बताए हैं आत्मनिर्भर होने के। आत्मनिर्भर होने के उन्होंने इसमें पांच स्तंभ बनाए थे और वो पांच स्तंभ में एक है आपका अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था, दूसरा था आपका अवसंरचना, तीसरा सेक्टर जो है वो आपका प्रौद्योगिकी का है, चौथा सेक्टर जो उन्होंने बताया हुआ है वो आपका गतिशील जनसांख्यिकी जो है, और पांचवा और अंतिम सेक्टर जो है वो आपका डिमांड यानी मांग का है। तो इस पांच सेक्टर में हम लोग क्या हो रहे हैं, क्या हो सकते हैं, आत्मनिर्भरता को बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर सकते हैं। और इसके लिए तमाम प्रकार के उन्होंने राहत पैकेज जो हैं उनकी भी घोषणा की है। और इन राहत पैकेजों में किस प्रकार के उद्योग शामिल हो रहे हैं, जैसे कि मुख्य रूप से वो जो उद्योग हैं वो एमएसएमई उद्योग हैं, जिनको हम लोग बोल सकते हैं मीडियम स्मॉल, माफ़ कीजिएगा, micro small and medium scale enterprises जो हैं, इनको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करने के लिए उन्होंने बात कही है। ठीक है, क्योंकि इसके इम्पैक्ट जो पड़ेंगे वो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट पड़ेंगे अगर इनको हम लोग फ्रूटफुल बनाते हैं किसी भी तरीके से।
आ, लेकिन आपको मालूम है कि जब भी इस तरीके की चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन होता है तो कुछ विशेष प्रकार की आपको चुनौतियों का भी सामना करना पड़ता है। तो आत्मनिर्भर भारत के सामने किस प्रकार की चुनौतियां हैं, ये जो आपने वित्त का समावेशन, वित्त के इम्प्लीमेंटेशन की जो बात करी है, इसका मैनेजमेंट यानी वित्त का समाधान जो है वो सही तरीके से आपको करना होगा, अदरवाइज़ यहाँ पर भ्रष्टाचार का बढ़ावा भी हो सकता है इस तरीके की चीज़ों में। इसके अलावा तमाम प्रकार के तकनीकी साधनों की ज़रूरत पड़ेगी, तकनीकी संसाधनों की आवश्यकता पड़ेगी और वो तकनीकी संसाधनों को भी हमें फुलफिल करना पड़ेगा, तभी इंडस्ट्रीज़ को हम बढ़ावा दे सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो भारतीय उत्पाद निर्मित हो रहे हैं, अगर हम बात करते हैं भारतीय उत्पाद जो बन रहे हैं, अगर हम वोकल फॉर लोकल की बात कर रहे हैं तो वो लोकल जो मटेरियल बन रहा है उसकी गुणवत्ता, ठीक है, उसकी जो गुणवत्ता है वो वर्ल्ड क्लास होनी चाहिए, मतलब विश्व स्तर की होनी चाहिए। विश्व स्तर की गुणवत्ता नहीं होगी तो उसे कौन खरीदेगा, आप खुद सोच करके देखिए। ठीक है, तो मतलब जुगाड़ से ना बनाई जा रही हो चीज़ें, ख़राब ना हो, उसका फिर कुछ एक अच्छी तरीके की कह सकते हैं कि आ, फेट और गुडविल क्रिएट होनी चाहिए इंडियन मार्केट में, इस तरीके की चीज़ों को लेकर के बढ़ाया जाए। इसके अलावा अगर हम देखें तो डब्ल्यू एच ओ के साथ में जो भारत द्वारा जो कटौती की जाएगी, अगर देखा जाए तो जो ग्लोबल ग्लोबल फ़र्क, ग्लोबली जो फ़र्क पड़ेगा, स्वाभाविक सी बात है कि जब सब चीज़ों का हम अपने घर में निर्यात का आ, आ, क्या नाम है डेवलप करने लगेंगे तो आयात पे फ़र्क पड़ेगा। तो डब्ल्यू एच ओ के भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस लग सकते हैं, उन रिस्ट्रिक्शंस को भारत को किस तरीके से संभालना है वो भी अपने आप में एक चुनौती की बात हमारे देश में आ सकती है। और इससे इससे उठने वाले जो भ्रष्टाचार वगैरह हैं उनको नियंत्रित करना भी इसकी एक बड़ी चुनौती के रूप में हो सकती है। तो ये आत्मनिर्भर भारत की बहुत ही विशेष कह सकते हैं चुनौती भी है। हालांकि काफ़ी अच्छा ये एक मौका भी है, इसको और किस तरीके से और अच्छा बनाया जा सकता है, तो इसके लिए भारत को भारत को अपनी जो इच्छा शक्ति है, ये भी प्रधानमंत्री का ही कथन है कि भारत को जो अपनी इच्छा शक्ति है उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। इसको उन्होंने फाइव आई के रूप में जो है वो इंडिकेट किया था, जैसे इच्छा शक्ति को हम लोग यहाँ पर इंटेंट बोल सकते हैं। उसके अलावा समावेशन की बात उन्होंने करी है, जिसको आप इंक्लूजन बोल सकते हो। इसके अलावा निवेश की बात करी उन्होंने, जिसे आप इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं। इसके अलावा जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, बुनियादी बुनियादी जो ढांचा है, उसकी बात यहाँ पर करी गई है। बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर वाला आई है यहाँ पर। और एक नवाचार को बढ़ावा देने की बात उन्होंने करी है। नवाचार का मतलब हो गया इनोवेशन को बढ़ावा देने की बात करी। तो these are the five I's जिनकी वजह से इसको और ज़्यादा मोटिवेट किया सकता है आत्मनिर्भर भारत को। तो यदि अगर हम 21वीं सदी में इंडिया को विश्व गुरु बनना चाहते हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि हमें पहले अपने पैर पे खड़े होना सीखना होगा, और अगर हम ऐसा कर पाने में सक्षम होते हैं तो निश्चित रूप से भारत का जो आत्म भारत का आत्मनिर्भर भारत का जो प्लान है ये जो है वो सक्सेस रहेगा। तो I hope कि आपको ये टॉपिक काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा, और अच्छे से समझने के लिए प्लीज़ आप पीडीएफ को जो है इन जगहों से प्राप्त कर सकते हैं। ये यहाँ पर मैंने आपको लिंक दे रखा है, आप इस तरीके की जो लिंक है इसका एक मिनट रुक जाइए, मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ। आप इस लिंक का जो है ज़रूर प्रयोग करेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर आपको लिंक दी हुई है ये वाली, ठीक है। तो आप इस पर जाइए और हमारे इन नंबर्स पे इसमें से ये वाला जो नंबर है eight nine five three five nine five six eight seven, इस पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, व्हाट्सएप, ठीक है। इस पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो व्हाट्सएप कर देंगे तो फिर आपको मैं टेलीग्राम पे आराम से जोड़ दूंगा, और नहीं भी अगर है तो आप डायरेक्टली जो है टेलीग्राम पे आप मुझे यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, जो मैंने ऊपर आपको ये दिए हुए हैं, ये लिंक दिया हुआ है, आप इससे डायरेक्टली भी वहाँ पर पहुँच सकते हो, ठीक है। क्लियर है इतनी बात सबको? तो I hope कि इस आज के लिए इतना ही, फिर आपको मुलाकात करेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।